Congress पार्टी के नेता जब सवाल पूछते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक में हमें सबूत चाहिए, जब Congress पार्टी के नेता और आम आदमी पार्टी के नेता ये सवाल पूछते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक फर्जी था, आप हमें सबूत ला के दिखाइए, गिव अस द एविडेंस। जब Congress पार्टी के दिग्गज नेता पूछते हैं कि भगवान राम किस कमरे में पैदा हुए, बताओ इस कमरे में पैदा हुए या उस कमरे में पैदा हुए। जब किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी जो आज घमंडिया अलायंस में है उसके नेता पूछते हैं भगवान राम ने किस इंजीनियरिंग कॉलेज से इंजीनियरिंग की, बताइए। जब ये सवाल पूछते हैं तो ठीक है, जायज है, इनको बॉयकॉट नहीं किया जाएगा। मगर जब पत्रकार डिबेट में सवाल पूछ लेता है इनसे कि आपके राज्य में भ्रष्टाचार क्यों हो रहा है, आपने जो आंकड़े प्रस्तुत किए थे वो आंकड़े गलत थे, सही आंकड़े ये है, क्या हिंदुस्तान की ग्रोथ स्टोरी आज विश्व में एक रिकॉर्ड नहीं कायम कर रही? क्या जी ट्वेंटी सफल हुआ या नहीं हुआ? अगर इस प्रकार के सवाल Congress या इंडी अलायंस के दूसरे लोगों से पूछ लिया जाता है तो आप बन जाते हैं बॉयकॉट करने वाले पत्रकार। आपको बॉयकॉट कर देना चाहिए। क्यों? ये जो नेता हैं ये भगवान हैं, ये भगवान पे सवाल उठा सकते हैं और पत्रकार जो हैं वो नेताओं पे सवाल नहीं उठा सकते हैं, उनसे सवाल नहीं पूछ सकते। मित्रों, ये Rahul Gandhi जब विदेश जाते हैं, अभी भी विदेश में है जहां तक मैं जानता हूं, कुछ प्राइवेट मीटिंग वगैरह कर रहे हैं, आज मैंने देखा है सोशल मीडिया में। सैम पित्रोदा ने बताया प्राइवेट मीटिंग गुप्त रखी जाएगी, बताया नहीं जाएगा। जब ये जाते हैं फॉरेन कंट्री में और विदेश की भूमि पे जाके देश के विरोध में बोलते हैं, Rahul Gandhi अमेरिका में, लंदन में जाके कहते हैं कि हिंदुस्तान में लोकतंत्र समाप्त हो गया, पत्रकारों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है, we don't have right to express ourselves in India, there is no freedom of speech in India. This is freedom of speech Rahul ji. ये जो आपने लिस्ट जारी की है ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये पत्रकारिता का सम्मान है, ये पत्रकारों का सम्मान है। ये जो बॉयकॉट करके आप सम्मान दिखा रहे हैं डेमोक्रेसी का, ये आज पूरा विश्व देख रहा है, पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। और मित्रों, आप सब पत्रकार बैठे हैं यहां पर, और आपके माध्यम से और टीवी के कैमरे के माध्यम से मैं करोड़ों पत्रकारों से आज सवाल पूछता हूं, क्या ये जो चौदह नाम लिखे गए हैं ये बॉयकॉट के नाम है या ये टारगेट लिस्ट है?
क्या इनको केवल बॉयकॉट किया गया है या इनको टारगेट करने के लिए इनके नाम जारी किए गए हैं? मैं ये सवाल पूछता हूं। ये हिट लिस्ट है। कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो डिबेट नहीं करते हैं, जो डिबेट नहीं करते हैं, आप उनमें गेस्ट भेजेंगे ही कैसे? तो उनके नाम क्यों रखे गए हैं? टारगेट करने के लिए। एफआईआर डालेंगे, आपको छोड़ेंगे नहीं, आपको मसल के रख देंगे। और आप बताइए, एक पॉलिटिकल पार्टी के कार्यकर्ता होते हैं, अब मैं Congress के लिए या उनके पार्टी के लिए कहूंगा नहीं कि लाखों कार्यकर्ता है, हजारों तो हैं, कुछ सौ तो हैं ही। आपके कार्यकर्ता कल अगर इस हिट लिस्ट में जिनके नाम दिए गए हैं उनके साथ दुर्व्यवहार करें, उन पर हमला कर दें, क्योंकि आपने लिस्ट जारी की है बाकायदा कि ये नफरती पत्रकार हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि ये नफरत का दुकान चलाते हैं, अगर कुछ लोग इनके ऊपर दुर्व्यवहार कर दे तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है? तो मैं इसको बॉयकॉट का लिस्ट कदाचित नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा this was a hit job done by a hit list released by the Congress party and the India Alliance. ये एक हिट जॉब है और मुझे लगता है इसे सारे पत्रकार फ्रेटर्निटी को बहुत गंभीरता से लेने की आवश्यकता है। बंगाल में तो देवमाल्या बागची नामक एक पत्रकार परसों ही शायद गिरफ्तार भी हुए, केवल इस कारण से गिरफ्तार हुए हैं क्योंकि उन्होंने सच्चाई दिखाई है। किस किस को बॉयकॉट करेंगे राहुल जी, सोनिया जी, किस किस को बॉयकॉट करेंगे आप? चंद दिनों पहले तो ये रणदीप सुरजेवाला जी बोल रहे थे, एक भाषण में कह रहे थे कि जिन जिन लोगों ने, जिस जनता ने नरेंद्र मोदी को वोट दिया है वो राक्षस है। जनता राक्षस है, जो मोदी को वोट देती है, जो BJP को वोट देती है वो राक्षस है, उसका बॉयकॉट होना चाहिए। ईवीएम तो पहले से ही खराब है, इलेक्शन कमीशन तो बिक चुका है, जुडिशियरी और सुप्रीम कोर्ट इनके जजों को भी छोड़ा नहीं गया है। राम मंदिर का जजमेंट जब आया तो इनके प्रवक्ताओं ने जजेस के खिलाफ क्या-क्या कहा है ये तो पब्लिक डोमेन में है, जजेस को छोड़ा नहीं गया है। कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूशन है भारतवर्ष में जिस इंस्टीट्यूशन के खिलाफ Congress पार्टी और ये इंडी अलायंस वालों ने खराब नहीं कहा है और उनका बॉयकॉट नहीं किया है? मैं आज आपको खुल के बताता हूं, जिन जनता भी जिंदाबाद है, ईवीएम भी जिंदाबाद है, हाईकोर्ट भी जिंदाबाद है, इलेक्शन कमीशन भी जिंदाबाद है, सुप्रीम कोर्ट भी जिंदाबाद है। केवल अगर किसी से नहीं हो पा रहा है जिसको बॉयकॉट वाकई करना चाहिए Congress पार्टी को, तभी उसका कुछ कल्याण होगा, उसका नाम Rahul Gandhi है।
पूरे दुनिया को बॉयकॉट करने चले हैं, पत्रकार भी जिंदाबाद है, वो भी अपना काम कर रहे हैं। अरे नेता में दम नहीं है भैया। बॉयकॉट किस किस को करोगे? जनता को बॉयकॉट करोगे, सुप्रीम कोर्ट को करोगे, पत्रकारों को बॉयकॉट करोगे, टीवी को बॉयकॉट करोगे, किसको बॉयकॉट करोगे? बॉयकॉट करना है, अगर कुछ आगे बढ़ना है तो अपने नेता को बॉयकॉट करो, उसी को छोड़ने से कुछ कल्याण हो सकता है एक आध परसेंट का। और मुझे एक प्रश्न वो अवार्ड वापसी गैंग और जो मोमबत्ती वाले हैं उनसे भी पूछना है कि आज शाम को कहीं मोमबत्ती ये सुलगाएंगे या नहीं? ये अगर हमारे तरफ से कोई लिस्ट जारी हो गई होती तो मार्केट में मोमबत्ती कम पड़ जाती, अभी ब्लैक में मोमबत्ती बिक्री हो रही होती, सारे मोमबत्ती कल से खरीद के ये घूम रहे होते, मगर एक भी मोमबत्ती खरीदी गई है या नहीं, सच में ये हंसने का विषय नहीं है। मतलब इस प्रकार की अभद्रता मैंने आज तक नहीं देखी। आप सोच के देखिए, ये सब जो सिलेक्टिव आउटरीच है, एक भी मोमबत्ती इन्होंने खरीदा है या नहीं खरीदा है मैं जानना चाहता हूं। ये अवार्ड वापसी गैंग एक अवार्ड वापस करेगी? सारे अवार्ड वापस करने वाले घूमते थे सर्टिफिकेट लेके, अवार्ड वापस लो हमारी अवार्ड, एक अवार्ड वापस करेंगे? ये इतने पत्रकारों के खिलाफ एक हिट लिस्ट आपने जारी की है। वो चंद्रशेखर जी हैं शिक्षा मंत्री बिहार के, उन्होंने आज श्री रामचरित मानस को पोटेशियम साइनाइड बता दिया कि ये पोटेशियम साइनाइड है। एक शब्द नहीं निकल रहा है इनके मुंह से किसी के, ये लिस्ट जारी करने वालों के। ये आप इस मंत्री को आप बॉयकॉट करेंगे या नहीं करेंगे? राहुल बाबा जहां भी फॉरेन कंट्री में है जवाब दीजिए। ये आपने पत्रकारों को तो बॉयकॉट कर दिया, ये जो चंद्रशेखर जी हैं जो कह रहे हैं कि रामचरित मानस ये पोटेशियम साइनाइड है, ये जहर है, आप में हिम्मत है उस पॉलिटिकल पार्टी को और उसके इस नेता को बॉयकॉट कर सकते हैं क्या? सैफुद्दीन सोज जो बोल रहा है आतंकवादियों के मन के अंदर क्या चल रहा है उसे हमें पढ़ने की आवश्यकता है। इस सैफुद्दीन सोज को Rahul Gandhi, सोनिया गांधी बॉयकॉट करने की हिम्मत रखते हैं क्या? हिम्मत है तो दिखाइए। दो पत्रकार जी ट्वेंटी और भारत के लिए ठीक बोल दे उसको बॉयकॉट करना है, और जो भारतवर्ष के लिए खराब बोले उसके साथ खड़ा। अरे ये लोग तो ओसामा जी के साथ खराब हो गया।